मसाले भी इनमें जादे नहीं पड़ते हैं हाई दोस्तो हाई दोस्तो कैसे हो आप लोग सब ठीक होंगे तो आगे हैं अपने किचन में आपके लिए रेशी भी बनाने के लिए तो आज हम बनाने वाले हैं बैंगन की सबजी वह भी वह भी बिलकुल अपना स्टायल में तो बनाते हैं बिगर लस्तन प्याज के बैंगन की सबजी कैसे बनाते हैं बिलकुल पाच मिनट में बनके रेडी कैसे हैं और छेकिन लेखे घंगन लंबे वाले और खुप सारी हरी मेर्च यह देखे बड़ी वाली आरी गाते दिखाते यह एंगटे जुड़ी बैंगन की सब्जी किसे बनाते दिखाते शची कलिके हम खो ने हाँ आर काटि लिंगे बड़े पीसो में कि यह इस त accredited बटिक्तव काटनें थी बिच में से दो कर देंगे तो असी कर के हम काट लेते हैं इनको कुर बड़े बड़े बनाएंगे पिल्कुल घरेलो स्टायल मैरीं पोटी भी हरी मिर्ची काटते है जाब इसके नाकमें लगेगी वह हदा चलिगा किया है क्यों अभी भागते वज आएगी अपनी मम्मी के पास कभी कभी क्या होता है जो अपने पास सब्जी होती है वो बनाना चाहिए बाकि हमार पार बैंगन पड़े थे तो हमने सुचा आप लोग के लिए बैंगन की रेसिपी दिखाए जाए तो पोती अभी इसकूल जाने वाल हाथ मिर्चे का नाख में लगा दे नाखिए एक्टिंग बाग पोती है मेरी बहुत जादा साब उनसा हाथ धो जाओ बैंगनों को धो के मैंने पानी में ही काट लिया है अब करेंगे पानी से इनको अलग पता है यह दाने जो होते हैं न सब भी जिसका निकल जाता है जो ऐसे काट के पानी में अगर धोगे तो हरी मिर्चु को भी काटेंगे, मेरी पोती को लग गई है, मिर्चु वो भाग गई है, मिर्चु को बीच में से हम फाल लेंगे, और हमारे कपड़े भी धुल गए हैं, मसीन आवाज करने लगे, पोती वहाँ फैको वहाँ, उदर फैको, अब देखो इसका छटकाना, बहुत काम करती है, बोती मेरी, पसीना हो गया, माती का पसीना पोच लिए, अफो, सारा क्रेडिक इस पर ही जाता है, कितना काम करती है मेरी पोती बताओ, बता दो, साथ मैं खाने का भी काम हुआ ना, बैंगन और हरी मिर्ची को हमने काट लिया है, अब चड़ाते हैं, सबजी बनाते हैं, बड़िया टेस्टी सबजी, तो टेस्टी सबजी बनाने के लिए, सबसे पहले आग जलाएंगे, उसके बाद कढ़ाई लाएंगे, वो भी आइरन क कढ़ाई, तो मेरी पोती खाएगी चीच, पोती खाएगी चीच, पोती पकर, अब डान से दिखा, कैमरे मैं आग तो जल गई है, बहेंग न काले हो जाएंगे, इससे पहले हम बना लेते हैं रेशिपी, जल्दी झटपट काले भी पढ़ जाते हैं बहेंगे, तो सबसे पहले हम लेंगे कढ़ाई को गरम करेंगे, इसके बाद लेंगे सरसो का तेल, कढ़ाई हमारी गरम तेल हमारा अच्छी से गरम हो गया है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, बैंगन इसमें डाल देंगे, तो बैंगन को तेल में करते हैं, मिक्स, फिर लगाएंगे इसमें धक्कन, हल्की आच में हम पकाएंगे इन बैंगन को, तो हल्का सा हम बैंगन को पकने देते हैं, उसके बार दिखाते हैं, इसमें लगा देंगे धक्कन, फिल्कुल आसान तरेगी की रेशिपी लेके आती हो, आप लोग बनाये करो घर पर जो भी समान होता है, उस समान से अगर आप सबजी बनाओगे न बहुत टेस्टी लगती है सिर्फ उसमें क्या है, अपना प्यार बनना चाहिए, प्यार होना चाहिए, प्यार से जो खाना बनाओगे न वही टेस्टी होता है, काजू, बदाम, वीरा, बहुत सारे चीज़े डाल के नहीं बनती है, सबजी बनती है, सबजी सिंपल तरीके से, तो इसी तरीके से हम बना बैंगन की सब्जी से बनाओना चटपटी अच्छी लगती है अधर आगई हमें खेत में भिंडी तोड़ने के लिए मैंने सोच आ भिंडी मिक्स करी जाए तो चलते हैं किचन में तो सबजी आप कोई सी भी मिलाओना सबजी अच्छी लगती है बस थोड़ा भाँत कुछ ना कुछ मिक्से कर देने चाहिए पाली को फैक दो उदर भिंडी को भी काट लेते हैं अब बीच में से भिंडी को फाड़ेंगे और दो कर लेंगे जैसे मैंने हरी मिर्ची काटी थी ना उसी तरीके से हम इसको भीच में से फाड़ लेंगे जिसको भिंडी खानी होगी भिंडी खाएंगे जिसको भेंगन खाना होगा भेंगन खाएंगे एक पांसे दो काच तो भेंगन को भी देख लेते हैं इधा मैंने भिंडी काट ली है इसको डाल देंगे साथ में हम भिंडी भी डाल देते हैं भेंगन के बैंगण को पकने में टैम लेगता है पर भिंडी को पकने में ज़्यादे टैम नहीं लगता है सिर्क हम इसमें आप डालेंगे मसाले फ़ाद अनुसार नमक डालेंगे हलका से मसाले चटपटा करने के लिए मेर्च लाल वाली जीरा और थोड़ा सा हल्डी अब करते हैं अच्छी से mix इसको, मसाले भी इनमें जादे नहीं पड़ते हैं अब जादे इसमें टैम नहीं लगगा, दो मिनट में हमारी भिंडी भी पक जाएगी फिर दिखाते हैं आपको कि अबुद पकाएंगे 3-4, सब्जी बनके जाएगी तहियात के ह Cait childation, हलके आच में छोड देंगे भिंडी की ठीए फिलके आच में ही पकग जाती है, इसमें जादे आच जलाने की जरूब्ड़त तो अगर इनको चावल के साथ खाओगे ना भात के उपर से रखोगे ना इसको क्या टेस्टी तो इसमें ना लस्टन है ना प्याज है ना टमाटर है फिर भी लाजवाब दिख रही है तो इसी तरीके से आप लोग भी बनाओगे घर पर कैसा लगेगा वह बिल्कुर मेरे तर पराटे के साथ बस इसमें थोड़ा सा अचार रखो किनार से रोटी चामल कुछ भी रखो खाओ एस करो एंज़य करो तो ऐसी रेसीपी लेकर आती है आप लोग के लिए तो मेरी रेसीपी के लिए लाइक तो जरूर बनता है दोस्तों अगर बीडियों पसंद आई तो आप फोड़ी देर दिखाते हैं आपको दूसरे दिन की रेस्पियां क्या लाने वाले है ठीक है